Archana's veg Pakshala में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं एक बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट पराठों की रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। आज मैंने बनाए हैं लौकी के पराठे। लौकी जिसको दूधी भी कहते हैं, तो उसके मैंने पराठे बनाए हैं, बहुत टेस्टी बनते हैं। आप इसे ज़रूर बनाइए, सबको बहुत पसंद आएँगे। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हमने एक लौकी ली है, उसको अच्छी तरह से हमने धो लिया है। इसके छिलके निकाल देंगे और पूरी पूरी लौकी को हम कस देंगे। तो कुछ कसी हुई से हम रायता बनाएँगे और बाकी से हम पराठे बनाएँगे। तो हम इसको कस कर अलग कर लेंगे। तो जो बड़ा हिस्सा है उससे हम पराठे बनाएँगे। अब हम एक पैन को गैस पर चढ़ाएँगे, गरम करेंगे और उसमें दो टेबलस्पून बेसन डालेंगे और बेसन को अच्छी तरह से खुशबू आने तक हम इसको भून लेंगे अच्छी तरह से और भून कर इसे हम अलग प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम एक और पैन को गैस पर चढ़ाएँगे और जो हमने लौकी को कसी हुई थी वो इसमें डाल देंगे। लौकी में बहुत ज़्यादा पानी होता है तो उसी पानी में यदि लौकी पक जाती है तो ठीक है, और यदि नहीं पकती है तो हम इसमें एक कप पानी डालेंगे और पानी डालकर लौकी को हम पकाएँगे। तो पहले हम देख लेते हैं कि इस लौकी में से कितना पानी निकलता है। यदि ये लौकी के ही पानी में अच्छी तरह से पक जाती है तो हमें और पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। यदि नहीं पकेगी तो हम इसमें थोड़ा सा पानी और डाल के इसको पकने तक अच्छी तरह से पकाएँगे। कुछ ही देर में लौकी पक जाती है अच्छी तरह से। हम चेक करेंगे यदि लौकी हमारी पक चुकी है तो अब हम इसके अंदर बेसन जो हमने रोस्ट करके रखा था वो बेसन इसमें हम मिलाएँगे। तो बेसन को हमें छान कर मिलाना है क्योंकि रोस्ट करने के बाद में बेसन में थोड़े लम्स से पड़ जाते हैं, तो हम बेसन को इसमें छान कर मिलाएँगे और अच्छी तरह से लौकी के अंदर हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद में हम मसाले इसमें ऐड करेंगे। अब इसे हमने अच्छी तरह से मिला लिया है और अब इसके अंदर एक एक करके मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हमने डाल दिया चाट मसाला, नमक अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे, मिर्ची भी जितना आप पसंद करते हैं मिर्ची उतना डालिए। थोड़ा सा हम धनिया का पाउडर डालेंगे और इसमें थोड़ा सा जीरा का पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी हींग डाली है। तो ये जिस तरीके से हम आलू के पराठे में मसाले डालते हैं बिल्कुल वैसे ही इसमें डालना है। हमने थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डाली है इसके अंदर, जिससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये सब मसाला डालने के बाद में हम अच्छी तरह से इसको मिला लेंगे। ये गर्म है, इसके लिए चमचे से मैं मिला रही हूँ। यदि ये ठंडा हो जाएगा तो इसे हम इस तरीके से हाथ से भी मिला सकते हैं। बिल्कुल जैसे आलू के पराठे में हम जो मसाले डालते हैं बिल्कुल वही मसाले इसमें डालकर इसको हम बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये पराठा, और lauki paratha आप खा रहे हैं पता ही नहीं चलता है। तो इस तरीके से हम मिक्स करके इसको साइड में रख देंगे और तब तक हम, जब तक ये ठंडा होगा तब तक हम रायते की तैयारी कर लेंगे। इसको हम थोड़ा अलग बाउल में निकाल के या किसी कटोरी वगैरह में निकाल के हम रख लेंगे। इस, इस इतने में से पाँच या छः पराठे आराम से बन जाएँगे।
अब रायता बनाना है तो रायते के लिए कसी हुई लौकी में बराबर का ही पानी डाल के उसमें थोड़ा सा नमक डाल के हम इसको माइक्रोवेव में पकाने के लिए रख देंगे। आप चाहे तो इसे गैस पर भी रख सकते हैं। दूसरी तरफ़ एक बाउल में हमने दही डाला है। दही में थोड़ा नमक डाला है और थोड़ा भुना हुआ जीरा का पाउडर डाला है। थोड़ा सा हम काला नमक डालेंगे और आधी चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डाला है और थोड़ा सूखा पुदीना का पाउडर डाल के इसे हम अच्छी तरह से मिला देंगे। और लौकी के रायते में एक चम्मच पिसी हुई राई डालेंगे। राई को हमें छान कर डालना है। राई से लौकी का रायते का स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब हमने लौकी माइक्रोवेव से निकाल दी है। लौकी हमारी पक चुकी है और हम इस फिर भी इसे चेक करेंगे। यदि लौकी हमारी पक गई है तो अब इसके इसको हम छान लेंगे। पानी हम अलग कर लेंगे। तो इस तरीके से हम एक छलनी लेंगे और छलनी में पानी को छान लेंगे और यही पानी से हम पराठों का आटा गूंदेंगे। तो हम अच्छी तरह से इसको निचोड़ लेंगे। पूरा लौकी का पूरा पानी हम निकाल लेते हैं और जो ये नीचे का पानी है वो हम फेंकेंगे नहीं और ऊपर जो लौकी बची है इसको हम रायते में डालेंगे। लौकी को हम रायते में डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको मिला देंगे। और आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी इस समय शक्कर भी डाल सकते हैं और अच्छी तरह से मिक्स करके इसको हम ढक के रख देंगे। रायता हमारा तैयार है। और अब हम आटा गूंदेंगे। तो ये जो पानी है, इसी में हम आटा गूंदेंगे। तो हम एक बाउल में आटा डालेंगे और आटे के अंदर हमें नमक नहीं डालना है, क्योंकि लौकी में हमने नमक डाला था तो पानी में नमक है ऑलरेडी। तो इसी पानी से हम पराठों के लिए आटा गूंद कर तैयार कर लेंगे। आटा हमें मुलायम गूंदना है। आटे को गूंदने के बाद में कुछ देर हम ढक देंगे। थोड़ी देर के बाद में आटे को खोलेंगे, थोड़ा सा पानी और डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मुलायम हम कर लेते हैं। और मुलायम करने के बाद में पाँच या छः इसके बराबर से लोए बना लेंगे। लोए बनाकर हम इसे रख देंगे। अब हम पराठे के लिए तवा गैस पर रख देंगे और उसे गर्म करेंगे। अब स्टफिंग से हमें पाँच गोले बनाने हैं। बराबर बराबर साइज़ के हम पाँच गोले बनाकर रख लेंगे और एक एक लोया लेंगे। लोहे को इस तरीके से हम हाथ से बड़ा करेंगे और इसके अंदर स्टफिंग रखेंगे और स्टफिंग को हमें अच्छी तरह से दबाकर बंद कर देना है। जिस तरीके से हम पराठे बेलते हैं, हम उस तरीके से ही इस पराठे को भी बेलना है। पहले हम हाथ से इसको बड़ा कर लेंगे, गोल कर लेंगे और उसके बाद में हम इसको बेलन से बेलेंगे। तो इस तरीके से मसाला चारों तरफ़ लग जाता है। तो अब हम इसको गोल बेलेंगे। ये पराठे आसानी से गोल गोल बेल जाते हैं और कहीं से भी फटते नहीं हैं और ना ही स्टफिंग बाहर निकलती है। तो बड़े आसानी से हम सभी पराठों को इस तरीके से गोल गोल बेल लेंगे। आप चाहे तो दो दो तीन तीन पराठे एक साथ बेल कर भी रख सकते हैं। जब पराठा अच्छी तरह से मिल जाएगा तो आप इसको तवे पर डाल के सेकेंगे।
अब हम गरम तवे पर पराठे को डाल देंगे। पराठा डाल, जब ये एक साइड से सिक जाएगा, फिर हम इसको पलट देंगे और दूसरी साइड इसको अच्छी तरह से घी लगा देंगे। आप चाहे तो तेल भी लगा सकते हैं, बटर भी लगा सकते हैं। घी से पराठों का स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ये पराठे सभी अच्छी तरह से फूल जाते हैं। तो दोनों तरफ़ से हम इसमें अच्छा सा घी लगा देंगे और दोनों तरफ़ से जब ये अच्छी तरह से सिक जाएँगे तब हम इसको उतार लेंगे। सभी पराठे अच्छे फूले फूले बनते हैं। तो ये पराठा भी सिक गया है दोनों तरफ़ से अच्छी तरह से। अब किनारों को दबाते हुए इसको सेकेंगे हम। अब इसे उतार लेते हैं। ठीक इसी तरह से हम अपने सारे पराठे बनाकर तैयार कर लेते हैं। लीजिए, सभी पराठे बनकर तैयार हो गए हैं। इसे हम रायते के साथ में सर्व कर रहे हैं। आप चाहे तो इसे अचार, हरी धनिया की चटनी या अपने मनपसंद कोई भी चटनी के साथ में इसे सर्व कर सकते हैं या फिर दही के साथ में भी ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगेंगे। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए, अंदर से चारों तरफ़ इसमें किस तरीके से स्टफिंग फैली हुई है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक अपना खूब खूब ख्याल रखिए। Thank you.